आप देख रहे हैं मेडिया विजन न्यूज चैनल हिमाचन परदेश में साथ में और आखरी चरण में लोकसवा की चुनाब हैं यहाँ एक जून को सभी चार सीटों पर मत्तान होना है हिमाचन परदेश में मंदी संसदिय छेतर सबसे होट सीट मान जाती है यह भारतिय जन्ता पार्टी की कर्मना रणोत और कॉंगरिस के बिकर्मा दित सिंग के बीच मुकाबला है दोनों ही नेता चुनाब परजार में उर्य दमखंग के साथ उत्रे हुए हैं दोनों ही परताशी एक दूसरे पर जम कर निशाना भी साध रहे हैं मैंने तो कहा है उनको इफ शी क्लेम्स कि उन्होंने पब्लिक सर्विस करनी है इन बोट सरक्मस्टांस से जीतने तो वाली वो यहां से है नहीं मगर अगर क्या हारती है तब भी क्या वो एफडेविट देने के लिए तियार है मंडी संसद्यक्षेत्र की जनता को की वो दिन रात लोगों के साथ रहेगी और उनकी जितनी भी भविश्य की फिल्म्स में उन्होंने साइन किया हुआ है वो अलग बात है कि आखरी दस फिल्में उनकी बॉक्स आफिस पे ज़्यादा चली नहीं है जबर्दस्ती वाली फिल्म्स है मगर फिर भी क्या वो ये एफिडेविट देने के लिए तयार है कि वो बॉलीवोड को अलविदा कहेंगी बॉलीवोड में आगे से कोई काम नहीं करेगी और दिन रात मंडी संसद्यक्षेतर के लोगों के साथ खड़ी रहेगी ये देखना दिल्चस्प होगा और मंडी संसद्यक्षेतर की जनता भी ये उनसे पूछ रही है कि क्या वो अपने बॉलिवर्ट करियर को मंडी संसद्यक शेत्र के लिए त्यागेगी या नहीं लगातार जिस तरीके कि वो टिका टिपनी कर रही है मैं उसका तो सोचता हूँ कि उसके बारे में बात करकर भी उसका रिपलाइ करकर भी हम उनको समानत नहीं करना चाते हैं जिस स्तर पे वो आ चुकी है वो उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है जो उनकी संसकार है जो उनकी एजुकेशनल कौलिफिकेशन्स है जो उनका एक सोच प्रदेश के लोगों के प्रती है और जो उनके कारणामे बॉली वोड में हैं हम तो उसके बारे में कोई बात कर नहीं रहें मगर जिस तरीके से वोड टिका टिपनी करती जा रही है ये प्रदेश की जनता देख रही है प्रदेश की जनता बहुत पड़ी लिखी है समझदार है और वो इसका जवाब एक जून को मैडम को देजेगी अगर लोगों ने मुझे जिम्मेदारियां दी और मुझे और जिम्मेदारियां मिली अगर केंदर से तो जो मैं अपना पूरा दम लगा दूँगी पर अभी एकदम से तो खेर इंडस्ट्री नहीं छोड़ी जा सकती मेरी काफ़े फिल्म स्पेंडिंग है देखिए एजुकेशन अगर सिर्फ स्कूल में होती तो इसका मतलब हमारे जो आज तक की जितने पुष्टे हुई हैं उन्होंने तो कुछ किया ही नहीं जो भी जितने आप इतने बड़े-बड़े काम दुनिया में आज तक हुए हैं जाए हमारे खाने को लेकर हो जाए हमारे मंदिरों को लेकर हो जाए हमारी जो भी एक विरासत हो पुष्टैने विसा विरासत हो तो ऐसा थोड़ी होता है intelligence जो है वो जो इंसान अपनी जिंदगी को एक school समझता है वो इंसान हर तरीके से जो है वो हर दिन सीखते हैं और जो हर दिन सीखते हैं वो practical knowledge on the spot लेते हैं तो खेर degree की एक अपनी एहमियत है अपने आपको school भी जाना चाहिए पढ़ाई करनी चाहिए लेकिन आपने उस पढ़ाई से क्या सीखा वो तो समझ या रहा है कि उन्होंने कुछ ज़्यादा खास तो सीखा नहीं उन पढ़ाई से क्योंकि आज तक जो है उनका जो नाम है अपने पिता जी के ही जो विरासत है राजनितिक विरासत उसके ही करके हुआ है तो अब वक्त आ गया है वो जितनी भी डिग्रियां इक ठीकी हैं, जितने भी बड़े-बड़े संस्थानों पे गए हैं, जितना भी पैसा उस पे खर्च हुआ है, अब उसको कुछ प्रणाम दिखना चाहिए जन्ता को है न, हमारे जो नेता प्रतिपक्ष है जैराम जी वो इस क्षेत्र के, इनके अपने क्षेत्र के ये बेटे हैं, तो नच्रुली ये बीजेपी का गड़ है और भाते जन्ता पार्टी ने ये बहुत अच्छा परफॉर्म किया है जैराम जी के करके